हेलो दोस्तों नमस्कार। मैं shanti joshi अपने YouTube channel gardening with Shanti joshi में आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों दोस्तों आज मैं आपको बहुत ही खूबसूरत एक वाइन दिखाऊंगी और ये जो वाइन है दोस्तों, ये आयुर्वेदिक गुणों से भरपूर और ये अपने आप में एक कीटनाशक प्लांट है। इसे Garlicvine या lahsuniyabel कहते हैं। ये एक प्रकार की बेल है और फ्लावरिंग बेल है जो बहुत ही खूबसूरत और अपने आप में एक आकर्षक वाइन है। दोस्तों ये सर्दियों में फ्लावरिंग करने वाला प्लांट है, परंतु थोड़ी सी केयर के बाद ये गर्मियों में भी फ्लावरिंग करता है और गर्मियों में भी इसमें फ्लावर आए हैं। तो बहुत ही खूबसूरत और एक ये आयुर्वेदिक औषधियों से भरपूर और कीटनाशक प्लांट है। दोस्तों मैंने इसे पहले पॉट में लगा रखा था, परंतु इसकी ग्रोथ बहुत तेज़ी से बढ़ी तो मैंने इसको ज़मीन में लगा दिया और ज़मीन में इसने इतनी हाइट ले ली है, ये काफ़ी हाइट में चली गई है। और जब भी आप इसे लगाएं, किसी के सपोर्ट में लगाएं या वायर के सहारे से इसको हाइट में ले जाएं तो ये काफ़ी हाइट ले लेती है और देखने में बहुत ही खूबसूरत दिखाई देती है। और ये जहाँ लगती है वहाँ दोस्तों, वहाँ आसपास कोई भी कीड़े मकोड़े या कीट पतंगे आपके प्लांट को में नहीं आएंगे और आसपास भी नज़र नहीं आते हैं। तो ये अपने आप में एक आयुर्वेदिक गुणों से भरपूर, एक औषधि गुणों से भरपूर एक प्लांट है और अपने आप में एक कीटनाशक प्लांट है। इसमें कोई भी ऐसी कीटनाशक दवाई की अभी तक ज़रूरत नहीं पड़ी और इसके आसपास जो प्लांट मैंने लगाए हैं वो भी सेफ़ हैं, तो मैंने कोई भी इसमें ऐसा कीटनाशक छिड़काव नहीं किया है। और आज मैं इसकी कटिंग लगाते हुए आपको दिखाऊंगी। तो देखिए दोस्तों, ये मैंने सैंड ले ली है और इसमें पानी भर दिया मैंने, कुछ पानी ज़्यादा हो गया दोस्तों, और मैंने इसकी कटिंग ले ली है। कटिंग मैंने कुछ ज़्यादा बड़ी ली है और मैं इसमें एक एक करके ये कटिंग डिप कर दूंगी। और मैं इसमें कोई भी रूटिंग हार्मोन नहीं लगा रही हूँ। मैंने ये एलोवेरा जेल की एक मैंने ये पत्ती ले ली है और इसमें ही मैं इसको डिप करके इस ढंग से और मैं इसमें लगा दूंगी। तो सारी मैं ऐसे ही टहनियाँ लगा दूंगी और इसके बाद जब ये प्लांट मेरे तैयार हो जाएंगे तो मैं आपको दिखाऊंगी कि ये मैंने किस ढंग से लगाए थे और इसका क्या रिज़ल्ट रहा। तो इस ढंग से मैंने सारी ही कटिंग लगा ली है और ये अगर कटिंग सक्सेसफुल हो गई है, हो गई, हो जाएगी तो मैं आपको उसका भी वीडियो दिखाऊंगी।
और देखिए दोस्तों, इस ढंग से आप कटिंग से इसके प्लांट तैयार कर सकते हैं, जो अपने आप में ही बहुत ही खूबसूरत वाइन है। और देखिए दोस्तों, नर्सरी में आसानी से मिल जाती है दोस्तों ये। और इसे Garlicvine या lahsuniyavine कहते हैं। जैसा कि इसका दोस्तों नाम है गार्लिक लहसुनिया, तो इसकी पत्तियों के रगड़ने से, इसकी टहनियों से एक गंध जैसी निकलती है, लहसुन की जैसी खुशबू निकलती है। और वो लहसुन की जो खुशबू है उससे कि कीड़े मकोड़े इसके आसपास नहीं आते हैं, मच्छर मक्खी ऐसी कोई भी चीज़ें इसमें अटैक नहीं करती हैं। तो ये अपने आप में ही एक आयुर्वेदिक गुणों से भरपूर औषधि कारक प्लांट है और देखने में बहुत ही खूबसूरत है। दोस्तों, जब इसको हम लगाएं तो इसमें आप बेस्ट मिट्टी तैयार करें, जिसमें ही चालीस परसेंट सैंड और तीस परसेंट इसमें सैंड और तीस परसेंट कंपोस्ट मिला के मिट्टी तैयार करें। और मिट्टी तैयार होने के बाद दोस्तों, इसको सन लविंग प्लांट है, इसको जब भी लगाएं धूप में लगाएं। जितनी तेज़ धूप में ये प्लांट रहेगा उतनी अच्छी इसकी ग्रोथ होगी। सेमी शेड में ये दोस्तों ये पत्तियां गिरा देगा और इसमें फ्लावरिंग भी नहीं आएगी, इस बात का ध्यान रखें। जब भी लगाएं आप धूप में लगाएं और इसे बड़े पॉट में लगाएं। अगर आप गमले में लगा रहे हैं दोस्तों तो इसका गमला कम से कम बीस इंची का आप गमला लें, तब इसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी होगी। फ्लावरिंग के लिए इसको काफ़ी स्पेस की ज़रूरत होती है, तो गमले में इतने फ्लावर नहीं आएंगे। तो देखिए दोस्तों, और जहाँ तक पानी की बात करें दोस्तों, इसको पानी तो चाहिए, मॉइस्चर बना रहना चाहिए, ओवर वाटरिंग नहीं करनी है। गमले में अगर लगा रहे हैं दोस्तों, ड्रेनेज होल का विशेष ध्यान रखें, पानी गमले में ठहरना नहीं चाहिए और ड्रेनेज होल से ओवर वाटरिंग हो भी जाए तो बाहर निकल जाए। और जब भी आप दोस्तों इसमें पानी डालें, फ्लावर से पहले जब इसकी पत्तियां रहती हैं तो जब भी आप पानी डालें तो स्प्रे के माध्यम से डालें। स्प्रे के माध्यम से पानी डालने से प्लांट को काफ़ी फ़ायदा होता है। तो आप जब भी डालें स्प्रे के माध्यम से पानी डालें, जिससे कि पूरा पेड़ आपका पानी से भीग जाए। इस बात का विशेष ध्यान इस प्लांट में रखना है। और दोस्तों ये हरी पत्तियों वाले प्लांट हैं, इनको नाइट्रोजन की काफ़ी आवश्यकता होती है। नाइट्रोजन के में पत्तियों में जो नाइट्रोजन की आवश्यकता होती है तो नाइट्रोजन के रूप में आप इसे सड़ी हुई गोबर की खाद या पत्तियों से बनी खाद इसमें डालिए। और फ्लावरिंग के समय भी गुड़ाई करके इसमें खाद डालते जाइए तो इसमें अच्छी फ्लावरिंग होगी। और मैंने थोड़ी सी केयर के बाद भी गर्मियों में मेरे वहाँ मई में फ्लावरिंग हुई, इसमें काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग इसमें हुई है। सर्दियों में तो कोई भी पत्तियां इसमें दिखती नहीं है दोस्तों, का पूरा प्लांट फ्लावर से भर जाता है, पत्तियां इसमें नज़र नहीं आती हैं। थोड़ी सी मैंने इस प्लांट की कटिंग कर दी थी तो थोड़ा मेरा छोटा हो गया है ये प्लांट।
और अब बरसात में इसकी ग्रोथ काफ़ी हो जाएगी। तो देखिए दोस्तों, कितना खूबसूरत ये प्लांट लग रहा है और फ्लावरिंग प्लांट है, देखने में बहुत खूबसूरत लगता है। और जिस जगह पर आप इसे लगा रहे हैं, उसकी खूबसूरती को और ज़्यादा बढ़ा देगा ये। और देखिए दोस्तों, कितना खूबसूरत दिखाई दे रहा है। और इसको एक सपोर्ट की ज़रूरत होती है, एक वाइन के है ये। और इसे एक दीवार के सहारे या एक वायर से आप इसे हाइट तक ले जाइए। ये मेरे वहाँ काफ़ी हाइट चली गई है और बहुत ही खूबसूरत दिखाई देती है। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिएगा, ताकि मैं आप लोगों को ऐसी खूबसूरत वीडियो दिखा सकूँ। तो देखिए दोस्तों, कितनी खूबसूरत वाइन है दोस्तों, इसको देखते ही बहुत ही अच्छा लगता है और आसपास का वातावरण भी बहुत ही अच्छा।